Hello friends, welcome to E-LITT. Video start करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आप कोई भी यूज़फुल वीडियो कभी मिस ना करें। अपने लास्ट वीडियो में मैंने आपको KAMALA DAS की लिखी famous poem my mother at sixty six का word to word meaning explain किया था। If you have miss that explanation, go to the link given in the description box. आज हम इसी पोयम यानी कि my mother at sixty six का सेंट्रल आइडिया डिस्कस करेंगे।
Here comes the central idea of the poem My Mother at 66.
My Mother at sixty six is a beautiful poem composed by KAMALA DAS, an Indo-Anglian poetess. In this poem, she describes the miserable condition of her old mother. She gives us a message that aging is a natural process. It comes to all and none can escape it. These are the first three sentences of this central idea. पहले इन तीन वाक्यों का अर्थ समझेंगे
और फिर नेक्स्ट थ्री सेंटेंसेस पर आएंगे।
सेंट्रल आइडिया की स्टार्टिंग हमने ये लिखते हुए की है कि my mother at sixty six एक सुंदर कविता है जिसे इंडो एंग्लियन पोइटिस KAMALA DAS ने लिखा है। फिर नेक्स्ट सेंटेंस में हमने लिखा है कि इस कविता में वह अपनी मम्मी की दयनीय दशा का वर्णन करती है। और तीसरे वाक्य में हमने लिखा है इस पोयम के माध्यम से कवयित्री हमें संदेश देती है कि उम्र बढ़ना स्वाभाविक प्रक्रिया है, ये सबको आती है और इससे कोई बच नहीं सकता। I hope first three sentences आपकी समझ आए होंगे। Let's come to next three sentences of our central idea. Last Friday morning, the poetess was driving from her parents' home to Cochin Airport. Her 66-year-old mother was sitting beside her. While driving, she had a look at her old mother. इन तीन वाक्यों में हमने लिखा है पिछले शुक्रवार की सुबह कवयित्री अपने मम्मी पापा के घर से कोचीन एयरपोर्ट ड्राइविंग करते हुए जा रही थी। उसकी 66 इयर्स की हो चुकी माँ उसके बगल वाली सीट पर बैठी थी। ड्राइविंग करते करते ही उसने अपनी बूढ़ी माँ की तरफ एक नज़र डाली।
Now next three sentences. The mother was dozing
Her mouth was open.
and her face had become as colorless as the face of a dead body. The poetess felt very sad to see her mother. To divert her attention, she looked outside the car window. इन तीन वाक्यों में हमने लिखा है, कवित्री की माँ जम्हाई ले रही थी। उसकी माँ का मुंह खुला हुआ था और चेहरा उतना रंगहीन हो गया था जितना कि डेड बॉडी का चेहरा होता है। अपनी माँ की कंडीशन देखकर कवित्री को बहुत बुरा लगा। अपना ध्यान बटाने के लिए कवित्री ने कार की विंडो से बाहर देखना शुरू कर दिया। अब नेक्स्ट थ्री सेंटेंसेस पर आ जाते हैं। She saw young trees sprinting and merry children spilling out of their homes. After the airport security check, the mother stood a few yards away. The poetess again looked at her mother. यहाँ पर हमने लिखा है, कार की विंडो के बाहर कवित्री को यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग अर्थात छोटे पेड़ दौड़ते हुए से दिखाई दिए और मैरी चिल्ड्रन यानी कि प्रसन्न बच्चे अपने अपने घरों से आते हुए दिखाई दिए। फिर हवाई अड्डे का सुरक्षा जांच बिंदु आ गया और मम्मी कुछ यार्ड्स की दूरी पर खड़ी हो गई। कवित्री ने एक बार फिर से अपनी मम्मी की तरफ देखा। She had become as pale as the late winter's moon. At the time of farewell, the poetess was very sad.
But she hid her inner feelings and bade goodbye to her mother with a smiling face.
Central idea के लास्ट के इन तीन सेंटेंसेस में हमने लिखा है, कवित्री की मदर उतनी पेल हो गई थी जितना कि लेट विंटर्स मून होता है। फेयरवेल के टाइम पर पोइटेस बहुत दुखी थी, लेकिन उसने अपनी इनर फीलिंग्स को प्रकट नहीं होने दिया और अपनी माँ को अलविदा मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ किया। With this I too bid farewell. I hope class समझ आई होगी। Thank you very much.